नंबरदार जी हमारे साथ इस बीच सीधे जुड़ गए हैं। सतीश नंबरदार जी, क्योंकि अब कल देशव्यापी चक्का जाम की चेतावनी जिस तरीके से दी गई है और कल होने भी जा रहा है, किस तरीके की रणनीति रहने वाली है, किस तरीके से चक्का जाम का पूरा प्रोसीजर जो है किसानों द्वारा किया जाएगा?
अंजलि जी, ये पंद्रह, ये छब्बीस जनवरी को छोड़ के किसान आंदोलन आज तक महात्मा गांधी के दिखाए रास्ते पर चलता हुआ रहा है और कल देश देखेगा किस तरह शांतिप्रिय ढंग से 12 बजे से 3 बजे तक पूरे हिंदुस्तान में चक्का जाम का काम किया जाएगा।
हम्म
महात्मा गांधी जी के रास्ते पर चलते हुए बिल्कुल पूरा शांति प्रिय, कहीं भी कोई नहीं किसान ने दिल्ली आने का मन बिल्कुल भी नहीं है। सीमाओं पर पूरे हर स्टेट में, हर राज्य में, हर गली में, हर मोहल्ले में इसका आयोजन किया गया है और पूरे का पूरा शांति प्रिय ढंग से इसको आयोजित किया जाएगा।
हम्म जाहिर तौर पर सतीश जी, लेकिन अब क्योंकि बात यहाँ पर बहत्तर दिनों से चले आ रहे किसान आंदोलन की हम कर रहे हैं, किसानों का संघर्ष लगातार यहाँ पर डटा हुआ है, लेकिन बातचीत के लिए कोई न्योता नहीं।
जी।
आपको लगता है कि इस दिशा में आगे चलकर कुछ सकारात्मक चीजें निकलकर सामने आ सकती हैं?
देखो अंजलि जी, जब महात्मा गांधी ने अपना दांडी मार्च आंदोलन शुरू किया था, सिर्फ उसके पीछे एक ही आदमी अकेले थे वे, और फिर उनके पीछे जन सैलाब पड़ा था और अंग्रेज सरकार को झुकना पड़ा था और वापस जाना पड़ा था। इस भाजपा की केंद्र में बैठी भाजपा की सरकार को भी एक दिन किसान झुका के छोड़ेगा। आज इस आंदोलन में किस तरह का जन सैलाब, बच्चा बच्चा पांच साल से लेकर दादी माँ तक इस आंदोलन में जुड़ने का काम कर रही है और इस सरकार को एक दिन अपने आप ही झुकना पड़ेगा। नहीं झुकेगी तो किसान में इतनी ताकत है तो गद्दी से भी उतारने का काम कर दिया जाएगा। ये लोकतंत्र का देश है, गणतंत्र का देश नहीं है।
हम्म सतीश नंबरदार जी, लेकिन अब क्योंकि अभी हाल ही में राकेश टिकैत का बयान भी सामने आया है, एक फॉर्मूला उनके जरिए दिया गया और ये कहा गया है इस फॉर्मूले के जरिए अगर आंदोलन आगे चला तो फिर तो एक दो साल क्या सत्तर सालों तक भी अगर ये आंदोलन चलता रहा तो फिर भी कोई दिक्कत नहीं होने वाली है, यानी लड़ाई लंबी है।
जी जी, मैं टिकैत टिकैत साहब की बात का समर्थन करता हूं और उन्होंने जो बोला बिल्कुल ठीक बोला है, क्योंकि इस देश के अन्नदाता ने देश का पेट भी भरना है।
हम्म। हम्म।
या आंदोलन में पूरे का पूरा सब के सब बैठ गए तो देश का किसान, मजदूर, कमेरा वर्ग खाएगा क्या, उसका भी ध्यान रखना है।
ठीक। हम्म।
किसान ने हमेशा कोरोना काल में भी आपने देखा होगा जीडीपी जीरो परसेंट थी, घाटे में थी, उस टाइम भी किसान अपने खेतों में लगा हुआ था। तो टिकैत साहब की बात का बिल्कुल मैं समर्थन करता हूं, क्योंकि देश है तो हम हैं, हम, हम हैं, देश नहीं रहेगा तो फिर फायदा क्या होगा?
हम्म। बिल्कुल। हम्म। हम्म। हम्म।
किसी को भी अन्नदाता ये नहीं चाहेगा कोई भूखा सोए देश में, इसलिए वहां खेत में काम करना जरूरी है।
जी। जी बिल्कुल। सतीश जी लौटूंगी आपके पास, एक बड़ी खबर आ रही है इस बीच, वो भी हम यहाँ पर देख लेते हैं। बड़ी जानकारी, बड़ी खबर आ रही है किसान आंदोलन से। आंदोलन को लेकर राकेश टिकैत का नया फॉर्मूला जिसका जिक्र भी हम अभी कर रहे थे, हर गांव से एक ट्रैक्टर पर पंद्रह आदमी हो, दस दिन का समय लेकर आए किसान, यानी बारी बारी से समय जो है वो किसान लेकर आए। इस तरह हर आंदोलन, किसान आंदोलन में शामिल होगा हर किसान। और सतीश नंबरदार जी लगातार हमारे साथ इस चर्चा में बने हुए हैं। सतीश जी, जिस फॉर्मूले का जिक्र हम यहाँ पर कर रहे हैं, जो राकेश टिकैत ने बताया है कि आंदोलन, ये लड़ाई किस तरीके से लंबी जो है वो चल सकती है अगर इस सरकार नहीं मानती है, उसी के बारे में हम यहाँ पर बात कर रहे हैं। लेकिन सवाल यहाँ पर यह है कि किसान को अपना भविष्य भी देखना है, किसान को अपना परिवार भी देखना है, किसान को अपनी किसानी भी देखनी है। ऐसे में ये लड़ाई लंबी चले ठीक है, लेकिन कारगर या अपने अंजाम तक पहुंचे तब बात है ना, वही तो बात नहीं बन रही पिछले बहत्तर दिनों से।
अंजलि जी, सरकार को एक दिन झुकना पड़ेगा, नहीं झुकेगा तो उन्नीस सौ उनासी में, उन्नीस सौ उनासी में कंझावला में एक बहुत बड़ा किसान आंदोलन हुआ था और उस टाइम की मोरारजी देसाई सरकार को उखाड़ फेंकने का काम ही किसानों ने ही किया था।
हम्म।
तो ये केंद्र में बैठी भाजपा की सरकार को समझ जाना चाहिए, आज किसान जाग चुका है और आपको गद्दी से बैठा सकता तो गद्दी से उतारने का भी काम ही किसान ही करेगा।
हम्म।
ये देश लोकतंत्र का देश है, मैं फिर कहता हूं ये गणतंत्र का देश नहीं है।
हम्म।
किस तरह किले वगैरह लगा के इस देश में ये भाजपा की सरकार रोष पैदा करने का काम कर रही है।
जी। हम्म।
जी
सतीश जी, क्योंकि अब तक कई महापंचायतें हो चुकी है, अभी हाल फिलहाल जींद में भी महापंचायत हुई थी, राकेश टिकैत खुद वहां पर पहुंचे थे।
जी।
अब किस तरीके की रणनीति अब आगे बनाई जा रही है, क्योंकि कल तो देशव्यापी चक्का जाम होने जा रहा है, उसके आगे क्या होगा, क्या कुछ अब तस्वीर जो है किसान आंदोलन की हम लोगों को देखने को मिलेगी?
जी।
क्योंकि बातचीत तो अब फिलहाल स्टॉप है, बातचीत तो हो ही नहीं रही है, क्योंकि सरकार कह चुकी है हमने जो प्रस्ताव देना था वो हम दे चुके हैं, आप लोगों की तरफ से भी कह दिया गया है हमें ये नहीं पसंद है। लेकिन अब आगे तस्वीर क्या इसी तरीके से चलती रहेगी, चक्का जाम, प्रदर्शन, महापंचायत, या कुछ और भी होने वाला है?
नहीं, कल अब ये दिल्ली का किसान भी जाग चुका है। दिल्ली में भी कल बवाना गांव में और जहां ब्रजवासन में भी कल भारी महापंचायतों का आयोजन किया गया है और काफी काफी लोगों ने इसमें भागीदारी की है। और किस, दिल्ली का किसान किस तरह अपनी इस आंदोलन को अपनी सहायता दे सकता है, कोई भाई पैसे से, कोई तन से, कोई मन से, कोई धन से करके इस आंदोलन को आगे बढ़ाने का काम किया जाएगा। और अब इसके बाद एक पंपलेट बनवाया जाएगा जिस पर किसान की इसकी कानून की तीनों खामियां लिखी जाएंगी और ये घर घर तक पहुंचाया जाएगा और इस आंदोलन को पूरे का पूरा देशव्यापी आंदोलन बनाया जाएगा। और अंजलि जी, अब ये आंदोलन नहीं रहा, अब ये क्रांति का रूप ले चुका है।
हम्म। हम्म।
जी।
जाहिर तौर पर, जाहिर तौर पर यहाँ पर, लेकिन सतीश जी, क्योंकि आप लोगों के देशव्यापी चक्का जाम की जो तैयारियां वो एक तरफ चल रही, दूसरी तरफ सुरक्षा का घेरा काफी ज्यादा बढ़ा दिया गया है।
जी।
हमने देखा वहां पर किस तरीके से काफी बैरिकेडिंग कर दी गई है, सीमेंटेड पत्थर लगा दिए गए हैं। इस दिशा में अब कल का कोई रूट मैप रहने वाला है आप लोगों का, या किस तरीके से कहां-कहां ये चक्का जाम यहाँ पर किया जाएगा, और जो इमरजेंसी सेवाएं हैं उन्हें कौन-कौन से इमरजेंसी सेवाओं को वहां पर छूट दी जाएगी, ये जानकारी अगर आप हमें दे सकें।
इमरजेंसी सेवा में एम्बुलेंस को किसान कहीं भी नहीं रोकेगा।
हम्म।
जो भी मूलभूत सुविधाएं की गाड़ियां हैं उनको किसान बिल्कुल भी नहीं रोकेगा और कहीं भी कुछ ऐसा नहीं होगा। ये शांति प्रिय सिर्फ तीन घंटे का आंदोलन है, कोई ज्यादा लंबा नहीं है, तीन घंटे का सिर्फ बंद है और इसको किसान चाहेगा पूरी की तरह शांति प्रिय ये टाइम पास हो और किसान ये केंद्र में बैठी भाजपा की सरकार की आंखें काने खुल सके, इसका ये एक छोटा सा मैसेज देना चाहता है किसान। तो फिर भी केंद्र की सरकार बाज नहीं आई तो इसको बड़े स्तर पर ले जाया जाएगा।
हम्म।
इसका जिम्मेवार किसान नहीं होगा, इसका जिम्मेवार केंद्र में बैठी भाजपा की सरकार होगी।
हम्म।
जी।
जाहिर तौर पर सतीश जी, क्योंकि किसान आंदोलन जिसको लेकर अब विदेश से भी समर्थन आ रहा है, कई विदेशी कलाकारों ने भी, कई हस्तियों ने भी इसका समर्थन किया है। हालांकि अब ऐसी दिशा में अब ये किसान आंदोलन जिस तेजी के साथ आगे बढ़ रहा है, लेकिन सरकार जो कि पीछे हट नहीं रही है, दोनों जो आप लोगों के मुद्दे हैं उनको लेकर, अब आखिरकार अगर ये स्थिति आगे यथास्थिति बनी रहती है तो आखिरकार आप लोगों की तरफ से क्या कोई पहल की जा सकती है कि सरकार अगर कोई प्रस्ताव दे या उसके लिए एक शुरुआत तो करनी पड़ेगी ना, दोनों ही तरफ से, आप में से आप सरकार को शुरुआत तो कहीं ना कहीं से करनी पड़ेगी ना, क्योंकि लड़ाई का अंत तो होगा कहीं ना कहीं।
अंजलि जी, किसान कल भी बातचीत से पीछे नहीं था और आज भी बातचीत से पीछे नहीं है।
देखो कितनी बारह बार के करीब बातचीत हुई, बारह बार बुलाकर किस तरह किसान का वहां पर मजाक उड़ाने का काम किया, लेकिन किसान इस देश का अन्नदाता है, उसने फिर भी कभी ये महसूस नहीं किया अब भाई सरकार क्या बोल रही है। रही बात जो आप बोल रही हैं, विदेशी कलाकार ने ट्वीट किया है, मेरे माननीय प्रधानमंत्री किस तरह अमेरिका में जाके ये बोल के आए थे अब की बार ट्रंप सरकार, तो ये तो रास्ता खुद प्रधानमंत्री खोल चुके हैं।
हम्म। हम्म। जी। हम्म।
अब विदेशों ने, विदेश का कोई हमारे देश में बोल रहे, खैर ये गलत है, हम नहीं चाहेंगे कोई विदेशी हमारी बात में हस्तक्षेप करे।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया सतीश नंबरदार जी।
जी।